नमस्कार, हाजिर हूँ आज के राशिफल के साथ। राशिफल से पहले आइए आप देखते हैं आज के पंचांग को। आज दिनांक 6 अप्रैल सन 2024, विक्रम संवत 2080, चैत्र मास, कृष्ण पक्ष की द्वादशी, प्रातः दस बजकर उन्नीस मिनट तक, राहु काल प्रातः नौ बजे से साढ़े दस बजे तक रहने वाला है। आइए अब देखते हैं बारह राशियों का राशिफल। आज कौन सी राशि क्या लाभ देने वाली है या कहाँ हमें किस राशि वाले को सावधानी रखने की आवश्यकता है। लेकिन मित्रों, राशि बताने से पहले मैं आपसे पुनः एक निवेदन कर रहा हूँ कि इस चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। आपसे अनुरोध है, सब्सक्राइब का कोई पैसा नहीं लगता, कोई आपको हानि नहीं होगी, कोई आपको किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा। वीडियो बहुत देखते हैं, हज़ारों की संख्या में मेरे वीडियो देखे जा रहे हैं, लेकिन न जाने लोग क्यों नहीं सब्सक्राइब कर रहे हैं। तो आपसे अनुरोध है, सब्सक्राइब करिए और इस चैनल को अपने मित्रों, अपने रिश्तेदारों, अपने साथियों के साथ में शेयर करें ताकि सभी को लाभ मिल सके। हमारा उद्देश्य केवल लोगों को लाभान्वित करना है, इसलिए मैं आपसे अनुरोध कर रहा हूँ। तो उम्मीद है आप मेरी इस प्रार्थना को स्वीकार करेंगे और अधिक से अधिक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इस चैनल को आप शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और कमेंट करेंगे। तो आइए अब शुरू करते हैं आज का राशिफल। सबसे पहले मेष राशि। चंद्रमा ग्यारहवें भाव में होने से आपको पद प्रतिष्ठा, यश, लाभ, धन, प्रॉपर्टी में वृद्धि करवाने वाला हो सकता है। परिवारजनों का, मित्रों का आज आपको सहयोग मिल सकता है। स्थान परिवर्तन का भी योग बन रहा है। अच्छी बात यह है कि यदि एकाग्रता के साथ आप व्यापार पर ध्यान देते हैं तो आपको लाभ मिलेगा। दाम्पत्य जीवन में थोड़ी सी कटुता रह सकती है। कुल मिलाकर दिन आपके फेवर में रहने वाला है। सामाजिक, व्यापारिक यात्राएं हो सकती हैं और इन यात्राओं से आपको लाभ मिलेगा। ये थी मेष राशि। वृषभ राशि, दसवें भाव में चंद्रमा रहेगा। दसवें भाव का चंद्रमा लाभ का योग बनाता है। व्यापारियों और नौकरी पेशा वाले लोगों के लिए शुभ समाचार मिलने वाले हैं। अड़चने और बाधाओं का निराकरण होगा, किंतु आपको आज अपने आप को थोड़ा सा सावधान रखना चाहिए। आपके कटुवचन या आपके व्यवहार के कारण आपका बॉस या आपके बड़े लोग, उनका गुस्सा आपको झेलना पड़ सकता है। मानसिक संतुलन थोड़ा सा बनाए रखें, फ्रस्ट्रेशन से थोड़ा दूर रहें। घर या कार्यस्थल पर कोई धार्मिक आयोजन भी आज हो सकता है। mithun rashi, चंद्रमा नौवें भाव में, पूरी निष्ठा व लगन से कार्य करेंगे तो अटके और रुके हुए काम आपके बनते हुए चले जाएंगे। परिवार मित्रों का आपको आज सहयोग मिलने वाला है। व्यापार में लाभ की स्थिति बनी हुई है। दाम्पत्य जीवन में भी आपकी मधुरता रहेगी। प्रोफेशन में उन्नति के योग बन रहे हैं। कुल मिलाकर mithun राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत ही खुशहाल, अच्छा, बढ़िया, मस्त और बहुत एकदम रहने वाला है। कर्क राशि, चंद्रमा आठवें भाव में होने के कारण आपको शारीरिक आर्थिक हानि हो सकती है। आज आपको वाहन संभल कर चलाना चाहिए और लापरवाही से बचना चाहिए। परिवार में कलह हो सकती है। व्यापार में आज आपको इन्वेस्टमेंट करने से बचना चाहिए। थोड़ा टेंशन में आज आप रह सकते हैं। पत्नी से विशेषतः आपके तर्क कुतर्क भी हो सकते हैं, इसलिए थोड़ा सा आप संयमित रहें। किसी से आपको आज उलझना नहीं है, किसी वाद विवाद में नहीं पड़ना है। थोड़ा स्वास्थ्य का भी ख्याल रखिए। आज आपका स्वास्थ्य भी थोड़ा नर्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। वाणी पर संयम रखें, व्यवहार अपना संतुलित रखें, सब ठीक होगा। सिंह राशि, चंद्रमा की स्थिति सातवें भाव में। सातवें भाव का चंद्रमा तरक्की व उन्नति प्रदान करने वाला होता है। व्यापार में आपको लाभ की स्थिति बन रही है। नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है। पत्नी से मधुरता बढ़ेगी। पूर्व में चल रहे मनमुटाव आपके समाप्त हो सकते हैं। मित्रों व भाई बंधुओं से आपको आज सहयोग मिल सकता है। कन्या राशि, चंद्रमा छठे भाव में। छठे भाव का चंद्रमा आपको परेशानी महसूस करा सकता है। व्यापार में थोड़ी सी मंदी आपको देखने को मिल सकती है। सरकारी कर्मचारियों को भी सजगता से आज आपको काम करना चाहिए, वरना कहीं न कहीं थोड़ा नुकसान उठा सकते हैं। कार्यों को पूरी तरह समझकर विचार कर ही आप उनको पूरा करें। जल्दबाजी में कोई भी काम न करें। वाणी पर नियंत्रण रखें। किसी भी प्रकार के धोखे से आज आपको बचना चाहिए। आप धोखे का शिकार हो सकते हैं, इसलिए सावधान रहें। किसी पर यकायक विश्वास न करें। तुला राशि, चंद्रमा पांचवें भाव में। घर परिवार का पूरा सहयोग आज आपको मिलने वाला है। कार्यों में उन्नति, व्यापार में तरक्की, नौकरी में तरक्की आज आपकी हो सकती है। धन लाभ के भी योग बन रहे हैं। पत्नी के साथ रोमांटिक समय गुजरेगा। कार्यस्थल पर विरोधियों से थोड़ा सावधान रहें। पुराने मित्रों से आज आपकी अचानक भेंट हो सकती है। आज खुश और प्रसन्न रहने वाले हैं।
आत्म वृद्धि, आत्मबल में आपकी वृद्धि होगी और शुभ समाचार आपको प्राप्त होंगे। संतान पक्ष से खुशी मिलेगी। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के चौथे भाव में चंद्रमा, चौथे भाव का चंद्रमा चुनौती भरा होता है, इसलिए दिन आज आपका थोड़ा सा चुनौती से भरा रह सकता है। आपको गुस्सा या क्रोध पर पूरा नियंत्रण रखना चाहिए। किसी की आलोचना या टिक्का टिप्पणी से आपको बचना चाहिए। घर में टेंशन या कलह का वातावरण बन सकता है। माँ व पत्नी के बीच आपको संतुलन बनाकर चलना चाहिए। व्यापार में किसी को उधार देने से आज आपको बचना चाहिए। धनुराशि, चंद्रमा की स्थिति तीसरे भाव में, मिला जुला दिन, सहयोग और विरोध दोनों आपको देखने को मिल सकते हैं। यात्रा योग बन रहा है, किंतु यात्रा में आपको कष्ट का सामना करना पड़ सकता है। परिवार से सहयोग मिलेगा। पत्नी से विशेष कर थोड़ा सा सावधान रहे, नोकझोंक हो सकती है। अनवांटेड सलाह देने से आपको आज बचना चाहिए, वरना अपमानित हो सकते हैं। छात्रों के लिए समय उत्तम बना हुआ है, पढ़ाई पर ध्यान रखें। व्यापार में लाभ रहने वाला है। नई नौकरी के चांस बन रहे हैं और कैरियर में भी वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। मकर राशि, चंद्रमा दूसरे भाव में, जो आपको व्यापार में वृद्धि और धन लाभ दिलाने वाला हो सकता है। कार्यस्थल व घर का वातावरण आपके फेवर में रहने वाला है। यात्रा पर जाते समय सामान को आप अपना संभाल कर रखें। सामाजिक राजनीतिक क्षेत्र में विशिष्ट सम्मान आपको प्राप्त हो सकता है। कार्यों में सफलता मिलेगी, व्यापार में उन्नति और लाभ की स्थिति बनी हुई है। कुल मिलाकर आज का दिन आपके लिए फेवरेबल है। कुंभ राशि, चंद्रमा की स्थिति गोचर में है। स्वयं को किसी भी प्रकार की गलत फहमी या भटकाव की स्थिति से आपको हमेशा बाहर रखना चाहिए। कार्यों के बेहतर आपको परिणाम मिलेंगे। लोगों में आपके प्रति सम्मान व भरोसा उत्पन्न होगा। नया कॉन्ट्रैक्ट पूरी सजगता और सावधानी के साथ आपको करना चाहिए। अगर आप सजगता से ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो आपको लाभ मिलेगा। बड़ों की उचित सलाह आपको लाभ दिला सकती है। स्थान परिवर्तन के योग भी बन रहे हैं। नई नौकरी ज्वाइन कर सकते हैं या व्यापार के विस्तार को भी आप मूर्त रूप दे सकते हैं।
मीन राशि। मीन राशि के जातकों का चंद्रमा बारहवें भाव में, बारहवें भाव का चंद्रमा मिला जुला परिणाम देने वाला, सम्मान व प्रतिष्ठा बढ़ सकती है। वहीं आज कोई बड़ा धन खर्च भी हो सकता है, इसलिए धन खर्च करते समय थोड़ा सा सावधानी बरतें। लोन लेने या किसी भी प्रकार का उधार देने से आज आपको बचना चाहिए। व्यापारिक यात्राओं का भी योग बन रहा है। व्यापारिक यात्राएं यदि आप करते हैं तो लाभ देंगी। दाम्पत्य जीवन आपका मस्त रहने वाला है। कुल मिलाकर आज का दिन मीन राशि वालों के लिए खट्टा मीठा अनुभव देने वाला हो सकता है। तो मित्रों, ये थी बारह राशियों की स्थिति, बारह राशियों का राशिफल। उम्मीद करता हूँ ये राशियाँ, ये फल राशिफल आपको पसंद आया होगा। पुनः चलते चलते वही अनुरोध, यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको तुरंत सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को दबा दें और कोई प्यारा सा कमेंट आप नीचे ज़रूर कर दें। आपको ये राशिफल अच्छा लगा या नहीं लगा, अगर नहीं लगा तो भी आप लिखें और यदि लगा तो भी लिखें। इसे शेयर करें इसी उम्मीद के साथ कि आप मेरा कहना मानेंगे। फिर मिलता हूँ नए वीडियो में, तब तक नमस्कार। खुश रहे, प्रसन्न रहें, आबाद रहें। ईश्वर आपको सुखी रखे, प्रसन्न रखे। जय हिंद, जय भारत।